नमस्कार, मैं राजमोहन तिवारी और आप जुड़ चुके हैं Live Bihar के साथ। बत्तीस साल पुराने कथित अपहरण मामले में गिरफ्तार पप्पू यादव आज 22 दिनों से पुलिस हिरासत में हैं, लेकिन इस दौरान उनके वकील लगातार कोर्ट का चक्कर लगा रहे हैं कि पप्पू यादव को जमानत मिल जाए, लेकिन तमाम कोशिशों के बावजूद एक जून को मधेपुरा सेशन कोर्ट ने पप्पू यादव की जमानत याचिका खारिज कर दी। ऐसी उम्मीद लगाई जा रही थी कि पप्पू यादव को एक जून को जमानत मिल जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। और उसके बाद से जहां जन अधिकार पार्टी के कार्यकर्ताओं में काफी गुस्सा नजर आ रहा था, वहीं अब पप्पू यादव की पत्नी और पूर्व सांसद Ranjeet Ranjan भी काफी गुस्से में नजर आ रही हैं और उन्होंने पप्पू यादव को शेर करार दिया है और कहा है कि शेर को पिंजरे में रखने से वो गीदड़ नहीं बन जाएगा, वो शेर ही रहेगा। उनके ट्वीट को आप देख सकते हैं। वो लिखती हैं, बहुत सारे गीदड़ों ने मिलकर शेर को पिंजरे में रखने की कोशिश की है, मगर याद रहे शेर तो शेर ही रहेगा, गीदड़ गीदड़ ही रहेगा। तो पप्पू यादव को उन्होंने शेर करार दिया है और उन्हें जेल में रखने वालों को उन्होंने गीदड़ करार दिया है। जाहिर तौर पर इनडायरेक्ट तौर पर वो बिहार सरकार को गीदड़ कहते नजर आ रही है। इसके पहले भी उन्होंने कई ऐसे ट्वीट किए थे जिस पर वो बिहार सरकार पर आरोप लगा रही थी कि भ्रष्ट तंत्र का पोल खोलने की वजह से पप्पू यादव को गिरफ्तार कर लिया गया और अब जब सेशन कोर्ट मधेपुरा ने उनकी जमानत याचिका खारिज कर दी तो अब उन्होंने पप्पू यादव को शेर कहा है और उन्हें जेल में रखने वालों को गीदड़ कहा है। तो जैसे कि 11 मई को आपको मालूम होगा पप्पू यादव गिरफ्तार हुए थे, पहले लॉकडाउन उल्लंघन मामले को लेकर, उसके बाद पता चलता है कि बत्तीस साल पुराने केस जो अपहरण का एक केस था उसमें उनका बेल टूट गया था और उस वजह से मधेपुरा से पुलिस आकर उन्हें ले जाती है और उसी समय से लगातार उनके वकील उनकी जमानत को लेकर कोर्ट कचहरी दौड़ रहे हैं। पहले हाई पटना हाई कोर्ट ने उनकी जमानत याचिका खारिज की और अब मधेपुरा सेशन कोर्ट ने भी उनकी जमानत याचिका खारिज कर, कर दी। पप्पू यादव की जब जमानत याचिका खारिज हुई उसके बाद उनके पप्पू यादव के आधिकारिक ट्विटर हैंडल से इस बात का भी जिक्र किया गया कि एक फर्जी केस में उन्हें फंसाने की साजिश चल रही है। अब देखना होगा कि ये मामला और कितना आगे जाता है, कब पप्पू यादव बाहर निकलते हैं और जनता के बीच में होंगे, अपने कार्यकर्ताओं के बीच में आखिर कब तक लौटते हैं। लेकिन फिलहाल पप्पू यादव अभी DMCH Darbhanga medical college and hospital में अपना इलाज करा रहे हैं, लेकिन पुलिस हिरासत में यानी पुलिस की निगरानी में अभी उन्हें जमानत नहीं मिली है। और उसके बाद से ही कार्यकर्ता और उनके परिवार वाले काफी गुस्से में नजर आ रहे हैं। अब देखते हैं आगे क्या कुछ होता है। तमाम अपडेट हम आप तक लगातार पहुंचाते रहेंगे। आप बने रहिए Live Bihar के साथ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar यूट्यूब पर Subscribe और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।